हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग सब? अभी हमारे बच्चे जो ऐसे हैं ना, बड़े परेशान हैं, ठीक है। और मैं आपको गारंटी देता हूं, आप अभी सब्सक्राइब ठोक के लाइक कर दो इसको। इस वीडियो के एंड में आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन मेरे पास है। अभी पहले प्रॉब्लम एड्रेस करते हैं, प्रॉब्लम स्टेटमेंट क्या है। सर लॉ की लैंग्वेज याद नहीं हो रही। Problem one, problem number one, law की लैंग्वेज याद नहीं हो रही, याद नहीं होती। याद हो जा रही है लेकिन बहुत समय तक रिमेंबर नहीं कर पाते, भूल जा रहे हैं, भूल जा रहे हैं, ठीक है। सर लिख नहीं पा रहे हैं, लिख नहीं पा रहे हैं। सर केस स्टडी नहीं बन रही, केस स्टडी नहीं बन रही, ठीक है। डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं समझ में आ रहा, नहीं समझ रहे। और इन सब का अल्टीमेट क्या हो रहा है, डर लग रहा है ना। मैं आपको अश्योर करता हूं कि ये जो क्वेश्चंस आपके दिमाग में चल रहे हैं, इन सब का सोल्यूशन मैं आपको अभी दे दूंगा, मैं आपको ये अश्योर करता हूं। बस मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। देखिए सर, पहली बात आपको ये एक्सेप्ट करना होगा कि लॉ सर एक नया सब्जेक्ट है, ठीक है। जो बच्चे अभी फाउंडेशन में इसको पढ़ रहे हैं, it is just like ABCD. जब आप पहली बार एबीसीडी पढ़ना शुरू किए थे तो आपको उसमें प्रॉब्लम आई थी, ठीक है, कॉमन सेंस वाली बात थी। क्यों? क्योंकि पहली बार पढ़ रहे थे। वैसे ही लॉ है, आपके पूरे फाउंडेशन के करिकुलम में Accounts आप पहले पढ़ चुके हो, कभी ना कभी किया है आपने, इको कभी ना कभी किया है, मैथ्स तो बचपन से करते हुए आ रहे हो, ठीक है। लॉ सिर्फ एकमात्र ऐसा सब्जेक्ट है जो आपने कभी नहीं किया, लेकिन जिस दिन से आप पैदा हुए हो उस दिन से वो आपके, आपसे रिलेटेड रहा है हमेशा से, जिस दिन से आप पैदा हुए हो। कि पहला डॉक्यूमेंट तुम्हारे पैदा होने का सबूत was birth certificate, that is the law, कि भैया रजिस्ट्रेशन कराना है, रजिस्टर्ड बर्थ होनी चाहिए। तो ऐसा तो नहीं है कि लॉ आपसे दूर रहा है, वो हमेशा आपके साथ रहा। अब एक एक करके मैं सारी प्रॉब्लम्स को एड्रेस करता हूं। लॉ की लैंग्वेज याद नहीं हो रही। सर आपको किसने बोला लैंग्वेज याद करने के लिए? किसी ने बोला? मैंने कभी बोला कि रट्टा लगाओ? नहीं। आपको करना क्या चीज पर है पता है? आपको बस पहले क्वेश्चन नंबर वन का आंसर देता हूं। आपको बस करना क्या है, क्वेश्चन वन का आंसर दे रहा हूं। आपको बस उसको लॉजिक से अंडरस्टैंड करना है, और मेरे नोट्स के अलावा अपनी एक सेपरेट नोट्स कॉपी बनानी है जहां पर आप उसके कीवर्ड्स को हाईलाइट करके मेंशन करो। सर लॉ नया सब्जेक्ट है, ठीक है, तो उसमें मेहनत भी थोड़ी ज्यादा करनी होगी बाकियों के अलावा, तो मेहनत करने के लिए रेडी होंगे तो ही नंबर आएंगे। तो आप एक क्या करो, नोट्स कॉपी एक अलग से बनाएंगे, ठीक है, और उसमें जो कीवर्ड्स हैं उस कीवर्ड्स को आप लिखेंगे, ठीक है, अगर आपको लैंग्वेज में प्रॉब्लम हो रही है तो। तो इससे आपका पहले क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा, लॉ की लैंग्वेज याद हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि एग्जैक्ट करनी भी नहीं है, कीवर्ड्स याद हो जाएंगे। दूसरी चीज है भूल जा रहे हैं, अब इसका क्या इलाज है? देखिए सर, इसके दो इलाज हैं। देखिए सर, जब आपकी जिंदगी में कोई फॉरेन मटेरियल इंट्रोड्यूस किया जाता है ना, तो अक्सर आप भूल जाते हैं वो चीज़, क्योंकि आप रेगुलरली उस चीज़ से डील नहीं किए, 18 साल जिंदगी के कभी किए नहीं, अचानक से वो चीज़ आ गई, तो भूलना लाजमी है। तो आप ऐसे चीज़ में क्या करो, आप रेगुलर रिवीजन सेशंस करो। अब रेगुलर रिवीजन में दो तरह के रिवीजन होंगे, एक आपको मेरा वाईटी रिवीजन सेशन, एक वो करना है वाईटी रिवीजन, वाईटी सेशन, और साथ ही साथ आप क्या करो ना, चीट कोड आजमा करो। Cheat code, sir cheat code मतलब क्या? देखो सर, आप जब पढ़ने बैठते होगे तो बोल बोल के पढ़ते होगे ना, आप ना रोज जब अपनी सिटिंग करते हो ना, लेट्स से अगर आपने 2 आवर स्टडी किया, उस 2 आवर स्टडी उठने के बाद ना, अरे टेक्नोलॉजी का जमाना है भाई, आप ना वॉइस रिकॉर्डिंग कर लो। आपने उस 2 घंटे की सिटिंग में जो भी पढ़ा है ना, उसको एक बार वॉइस में बोल दो, और बोलते टाइम भी वो कीवर्ड्स को जरूर से बोलना, और वो आप दिन में कभी भी 2-3 बार सुन लो, 2-5 मिनट की रिकॉर्डिंग होगी, आपके लिए वो रिटेंशन पावर का काम करेगा वॉइस रिकॉर्डिंग, बार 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 बार। अगर आपने ये नोट्स बनाए हैं तो आप इस नोट्स को रीड कर लो, पर मेरे हिसाब से रीडिंग से ज्यादा वॉइस रिकॉर्डिंग वाला सही रहेगा, और क्योंकि वो आपकी अपनी खुद की वॉइस में है तो वो आपके दिमाग में ज्यादा रजिस्टर होगा। लो दूसरी प्रॉब्लम सॉल्व कर दी। तीसरी, लिख नहीं पा रहे हैं तो सर इसके लिए मैं आपको एकदम सिंपल एक तरीका बताता हूं। हमारी जो बुक है ना ब्रह्मास्त्र की, उस ब्रह्मास्त्र की किताब में क्वेश्चन और आंसर दोनों दिए हुए हैं। तो आपको अभी करना क्या है, एवरी डे आप उसमें से 3 क्वेश्चन उठाओ, आंसर्स को रीड करो, रीड द आंसर, ठीक है, रीड कर करके उस आंसर के कीवर्ड निकालो और फिर उसको राइट करो।
एक आंसर को एटलीस्ट आप दो बार लिखने की कोशिश करो, एक बार उसी दिन सेम डे, एक बार अगले दिन। तो अगले दिन एक क्वेश्चन नया होगा, एक क्वेश्चन रिपीटेड होगा, ठीक है। तो ऐसे करके ना आपका क्यूमुलेटिव राइटिंग होती जाएगी, ठीक है। अच्छा, चौथा क्वेश्चन, केस स्टडी नहीं बन रही। देखो सर, एक चीज मैं आपको हमेशा बोलता हूं, थोड़ा पेशेंट रहिए। केस स्टडी ना स्टार्टिंग से नहीं बनती, केस स्टडी के लिए चाहिए होती है प्रैक्टिस। तो अगर आप कोई क्वेश्चन पढ़ रहे हो और आपको उसका समझ में नहीं आ रहा कोई प्रोविजन क्या लगेगा, तो परेशान होने की दरकार नहीं है। अरे यार, अभी आप पहली या दूसरी रीडिंग दे रहे हो, आपको छह बार रिवीजन करना है मेरे साथ, वो धीरे धीरे समझ में आएगा। आपको जब नहीं समझ में आ रहा ना, आप क्या करिए, आप वो चीज़ पढ़िए, वो प्रोविजन को पढ़िए, और वो प्रोविजन को पढ़ने के बाद उस आंसर को राइट करिए, देख के लिखिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्वेश्चंस तो रिपीटिव ही आने वाले हैं। अभी जो सितंबर वाले बच्चों ने एग्जाम दिया, बहुत सारे ऐसे बच्चे थे जिनको लॉ से तकलीफ थी, नहीं आता था, दिक्कतें होती थी। मैंने कुछ क्वेश्चंस कराए, मैंने बोला इसी क्वेश्चन को तीन चार बार बढ़िया से कर लो, उनका कॉन्सेप्ट डेवलप हो गया। पेपर में सेम लेवल के क्वेश्चन आए, अरे नाम अलग होता है ना, कॉन्सेप्ट तो सेम ही होता है, लिख के आ गए वो लोग। तो अगर आपके लॉजिक्स क्लियर रहेंगे ना तो केस स्टडी अपने आप बनेगा। और अगर कोई केस स्टडी नहीं बन रहा ना, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आंसर देख के प्रोविजन रीड करके फिर बनाओ। अरे तुम यहां पर, ये कोई टेस्ट थोड़ी ना चल रहा है तुम्हारा कि जहां पर तुमको परफेक्शन चाहिए, ये कोई टेस्ट थोड़ी ना है। टेस्ट तो एक्चुअल वो होगा जो आईसीएआई लेगा, वो टेस्ट होगा। तो उस टेस्ट में अपने को अच्छा करना है ना, इस टेस्ट में थोड़ी ना। ये क्या, ये कोई टेस्ट थोड़ी ना, ये तो प्रैक्टिस है, और प्रैक्टिस में तो आदमी सीखता ही है। अब विराट कोहली जब नेट प्रैक्टिस करता है तो हजारों बार आउट होता होगा, हाँ, बट उससे वो क्या रोने थोड़ी ना बैठ जाता है कि ये बॉलर ने मेरे को आउट कर दिया, ये बॉल बॉलर ने मेरे को आउट कर दिया, अब मैं नहीं खेल पाऊंगा, अब मेरी जिंदगी खत्म हो गई, ऐसा थोड़ी ना सोचता है। फिर उसी बॉलर को, अरे जिस बॉलर से वो आईपीएल में नेट्स में आउट होता है, ठीक है, उसी बॉलर को इंडियन टीम के नेट्स में आउट होता है, उसी बॉलर को आईपीएल में तोड़ नहीं देता है वो पूरी तरीके से। हाँ, क्यों? क्योंकि उससे उसको प्रैक्टिस होती है। देखो कोहली बुमराह से ज्यादा आउट नहीं होता, क्यों? जबकि बुमराह इंडिया का नंबर वन बॉलर है, वर्ल्ड का नंबर वन बॉलर है वो। क्यों? क्योंकि उसने बुमराह को नेट में खेल खेल के खेल खेल के बुमराह की प्रैक्टिस कर ली है। अब बुमराह उसका विकेट नहीं ले पाता। तो क्या करना है, अब बुमराह को भी इनोवेट करना है। तो देखो आईसीएआई भी इनोवेट करता है नए तरह के क्वेश्चन लाके, बट तुमको भी विराट बनना है ना, तुमको पहले जितना आता है उसमें तो अपने आप को स्ट्रांग करो।
ठीक है, वो करो ना, प्रैक्टिस करो, हो जाएगा। ठीक है, अब बात आई डायरेक्ट क्वेश्चन के लिए, क्वेश्चन नंबर फाइव। तो सर डायरेक्ट क्वेश्चन के लिए मैं आपको सिंपल सी चीज बोलूंगा, डायरेक्ट क्वेश्चंस के लिए आप अभी के अभी, ठीक है, डायरेक्ट क्वेश्चंस के लिए ब्रह्मास्त्र की बुक के सारे डायरेक्ट क्वेश्चन कर लीजिए, लर्न कर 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 ही कर लीजिए। लर्न करके मतलब क्या, उसके सिर्फ की वर्ड्स उठा के लर्न करके आंसर्स लिखिए। जितने ब्रह्मास्त्र में डायरेक्ट क्वेश्चन दिए ना, उसके बियॉन्ड टॉपिक में एक नहीं आएगा। इस बार के सितंबर के पेपर में 64 मार्क्स के डायरेक्ट क्वेश्चन आए हैं, वो 64 के 64 मार्क्स 100% सारे डायरेक्ट क्वेश्चन ब्रह्मास्त्र से आए हैं, ठीक है, और मेरी इंपॉर्टेंट की लिस्ट से आए हैं। डायरेक्ट क्वेश्चन का वीडियो भी पड़ा हुआ है मेरा, आप उस वीडियो से भी प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है। तो बस हो गए सारे प्रॉब्लम। क्या बोला था इस वीडियो के एंड में, अश्योरेंस दी थी ना कि सारे के सारे प्रॉब्लम्स हो गए। अब इसके बाद भी कुछ बच्चों के इन पांच के अलावा भी प्रॉब्लम रहते हैं, तो आप एक काम करिए, नीचे कमेंट करिए ना, आज संडे का दिन है, मैं हर कमेंट को रिप्लाई करूंगा, ऐसे भी करता हूं। Okay, so this is your educator C S C S Shantam Gupta. आज के लिए बस इतना ही। ये वीडियो बनाया क्यों गया? क्योंकि बच्चों का दर्द मैं समझता हूं, कुछ कुछ लोगों के दिमाग में ये चल रहा है, मेरे को फील होता है। Okay, bye bye, see you, tata.